Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा और आज मैं आप सभी लोगों के सामने ले आई हूं आपकी मोस्ट अवेटेड मूवी यानी कि alita the battle angel. ये मूवी आई थी 2019 में। इस मूवी का मेन बेस है cyberpunk एक्शन फिल्म। ये कहानी हमें हमारी टेक्नोलॉजी और आज के समय से ले चलती है 500 साल आगे, यानी कि कहानी हमें दिखाई जाती है पच्चीस यानी कि 2563 सेंचुरी। और इस कहानी में दिखाया जाता है कि ये कहानी 300 साल आगे चल रही है, यानी कि एक बहुत बड़ा विश्व युद्ध हुआ था जो कि करीबन 2200 सेंचुरी में हुआ था और उसके 300 साल बाद कहानी का बेस स्टार्ट होता है। क्या आप सभी लोगों ने कभी ऐसी कल्पना की है कि आपके रोबोटों के अंदर इंसानों का दिमाग होगा और साथ ही साथ इंसानों का दिल भी हो सकता है? तो चलिए बिना प्रतीक्षा कराए मैं आपको ले चलती हूँ ऐसे ही रोबोटिक यानी कि cyborg की दुनिया में। कहानी की शुरुआत में हमें एक बहुत ही बड़ा स्पेसशिप दिखाया जाता है जो कि कहीं अंतरिक्ष में नहीं बल्कि अपनी ही अर्थ पे हवा के अंदर था। हवा में झूलता इस स्पेसशिप को नाम दिया गया था ज़ोलम और इसी ज़ोलम के बीच में बसी थी स्काई सिटी। स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि यहाँ का गार्बेज एक डंप यार्ड के अंदर गिर रहा था। एक आदमी उसी गार्बेज में से कुछ पार्ट्स ढूंढ रहा था। वहाँ उस आदमी को गार्बेज में से एक हाफ रोबोट मिलता है। उस आदमी का मशीन को चेक करने में पता चलता है कि उसका दिमाग अभी भी एक्टिव है। तब वो उसे अपने साथ में अपने क्लिनिक पे ले आता है। डॉक्टर अब उसे ट्रांसप्लांट करता है और उसके अंदर अब एक पूरी की पूरी नई बॉडी जोड़ देता है। डॉक्टर जब उस रोबोट के दिमाग को पढ़ने की कोशिश करता है तब उसे पता चलता है कि ये आज की टेक्नोलॉजी की बॉडी नहीं है, बल्कि ये टेक्नोलॉजी कुछ यूनिक है और ये काफ़ी समय पुरानी भी हो सकती है। इन आधे रोबोट और आधे इंसानों को कहा गया है cyborg. अगली सुबह जब ये cyborg अपनी आंखें खोलती है तो खुद को एक शरीर में देखती है। वो cyborg ये नहीं समझ पाती है कि आखिर वो कौन है, कहाँ से आई है और आखिर उसके अंदर ये बॉडी किसने ट्रांसप्लांट की है। सीढ़ियों से नीचे उतरने के बाद वो डॉक्टर ईडो से मिलती है। उस समय डॉक्टर ईडो उसे कुछ ज्यादा बताते नहीं हैं। वो उसे सिर्फ इतना बताते हैं कि मुझे बस तुम्हारा एक्टिव माइंड मिला था, बाकी इसके अंदर की बॉडी मैंने ट्रांसप्लांट की है। डॉक्टर ईडो cyborg को ये भी बताते हैं कि तुम cyborg काफी अच्छी टेक्नोलॉजी के हो, यानी कि तुम्हारे अंदर फीलिंग्स भी है, तुम चीजों को समझ सकते हो। डॉक्टर ईडो अब उस cyborg को एक नाम भी दे देते हैं, वो नाम था alita. अब वो alita को अपने साथ में बाहर घुमाने के लिए ले चलते हैं। इस सीन में हमें यहाँ दिखाई देगा कि इंसान यहाँ पे काफी कम है, बल्कि हर जगह रोबोटिक्स ही रोबोटिक्स हैं। इंसानों के अंदर रोबोट के पुर्जे जुड़े हैं, यानी कि किसी का हाथ मशीनरी है या फिर किसी का पैर मशीनरी है। alita अपनी पुरानी याददाश्त बिल्कुल भी याद नहीं कर पाती है। तभी वो हवा में झूल रहे स्पेसशिप के बारे में पूछती है। तब डॉक्टर ईडो बताते हैं कि ये स्पेसशिप अपनी सेंचुरी का एक आखिरी स्पेसशिप बचा है, इन्हें ज़ोलम कहते हैं। यहाँ पे ऊपर स्काई सिटी है। आयरन सिटी में जो लोग भी काम करते हैं वो सब कुछ स्काई सिटी के लिए किया जाता है। alita वहाँ पे एक रेस्टोरेंट में बैठी होती है और ईडो का वेट कर रही थी कि तभी वहाँ पे एक सेंचुरीज आ जाता है। इसका मतलब है एक काफ़ी बड़ा रोबोट जो कि फैक्ट्री में बना था और फैक्ट्री में रहता है। वो सेंचुरी alita को उड़ाने ही वाला था कि तभी वहाँ पे एक लड़का पहुँच जाता है जिसका नाम है ह्यूगो। ह्यूगो जब alita से मिलता है तो उसे ये cyborg काफ़ी पसंद आती है और फिर वो alita को ये भी कहता है कि तुम्हारी बॉडी काफ़ी अच्छी है, क्या इसे डॉक्टर ईडो ने बनाया है? तब alita कहती है कि हाँ, मुझे पूरा का पूरा ईडो ने ही बनाया है, इसमें सिर्फ और सिर्फ हार्डकोर मेरा है। कहानी शिफ्ट होती है अब एक रात के समय पे, जहां हमें बताया गया था कि अब धीरे धीरे इंसानी औरतों का मर्डर हो रहा है और ये किसी बुरे cyborg का काम है। और तभी हमें दिखाया जाता है कि एक लड़की का मर्डर हो जाता है और साथ ही साथ हमें उसी एरिया के अंदर डॉक्टर ईडो भी दिखाया जाता है। और तभी वहाँ पे alita की रात में आंखें खुल जाती है और वो देखती है कि डॉक्टर ईडो अपने घर के अंदर आ रहे हैं, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा घायल है। उसे ये बात समझ में नहीं आती है। अगली सुबह डॉक्टर ईडो alita को बोलते हैं कि तुम्हारा अब रात में घर से बाहर जाना बिल्कुल बंद है, यहाँ पे रात के अंदर बाहर जाना बहुत ही ज़्यादा रिस्की हो चुका है। alita आयरन सिटी में घूमने के लिए अपने घर से बाहर निकलती है दिन के समय में। तभी वहाँ पे उसकी मुलाकात एक लेडी से होती है। वो लेडी alita की बॉडी देखते ही कुछ चीज़ें समझने लग जाती है। ये लेडी और कोई नहीं बल्कि डॉक्टर ईडो की एक्स वाइफ है, शिरीन। वो डॉक्टर ईडो को कहती है कि तुमने हमारी बेटी की बॉडी इस लड़की में क्यों लगाई है। असल में हुआ ये था कि डॉक्टर ईडो की बेटी को पैरालाइज था, इस कारण वो लड़की चल फिर नहीं सकती थी। डॉक्टर ईडो और शिरीन, शिरीन भी एक बहुत ही अच्छी डॉक्टर थी। इन दोनों ने मिलकर एक बॉडी बनाई थी जो कि वो अपनी बेटी में ट्रांसप्लांट करने वाले थे, लेकिन उससे पहले ही एक हादसा ऐसा हुआ जिसके अंदर उनकी बेटी मर चुकी थी। यहाँ पे alita बाहर निकलती निकलती पहुंच जाती है एक प्लेग्राउंड के अंदर। वो देखती है कि वहाँ पे बच्चे खेल रहे थे। शिरीन अभी ईडो को कहती है कि तुम अभी भी मेरे साथ मिल सकते हो। शिरीन यहाँ पे एक ऐसी डॉक्टर है जो कि cyborg बनाती है और साथ ही साथ डॉक्टर ईडो भी cyborg बनाते हैं, लेकिन शिरीन यहाँ पे cyborg बनाती है एक गेम के लिए, यानी कि मोटर बॉल के लिए। उसके अंदर जो cyborg काम में आते हैं वो काफ़ी ज़्यादा बड़े और डेंजरस होते हैं। इसी कारण डॉक्टर ईडो ने मना कर दिया था कि वो ऐसे बुरे cyborg बनाने में शिरीन का साथ कभी भी नहीं देने वाले हैं। शिरीन जब ये बात सुनती है तो वो काफ़ी ज़्यादा फिर से नाराज़ हो जाती है और वो वापस चली जाती है। वो कार में जाके बैठती है। वहाँ पे एक आदमी दिखाया जाता है। ये आदमी है वेक्टर। इस वेक्टर का कहानी में क्या रोल है मैं आपको आगे बताती हूँ। alita दिन के समय में आयरन सिटी में घूमती घूमती एक जगह पे पहुंच जाती है। वो जगह एक प्लेग्राउंड की तरह था और वहाँ पे कुछ इंसान और कुछ cyborg मोटर बॉल का गेम खेल रहे थे। उसी गेम के अंदर ह्यूगो भी था और ह्यूगो alita को कहता है कि क्या तुम ये गेम खेलना चाहती हो। तब alita ये गेम खेलना स्टार्ट कर देती है। स्टार्टिंग के अंदर ही ह्यूगो के फ्रेंड्स ने alita को गिरा दिया था। अब alita को ये बात लग गई थी कि अब तो ये गेम उसे जीतना ही है।
और तभी alita वो बॉल लेती है और सीधा जाके गोल कर देती है सभी को गिराती हुई। इतनी फुर्ती और इतना जल्दी गेम सीखना किसी आम cyborg की बात नहीं हो सकती है। और वहाँ पे खड़े सभी लोग ये समझ जाते हैं कि इस लड़की में कोई ना कोई बात तो है। तभी रास्ते में वो नई नई चीज़ें देखती है और तब ह्यूगो alita को चॉकलेट खिलाता है, जो कि उसके लिए काफ़ी नई चीज़ है। मार्केट के अंदर तभी वो एक ऐसे cyborg को देखते हैं जो कि काफ़ी रूड दिखाई देता है और सभी उससे डर रहे थे। तभी alita ह्यूगो से पूछती है कि आखिर ये कौन है। तब ह्यूगो बताता है कि ये एक हंटर वॉरियर है। शाम होने पे कुछ देरी हो जाती है alita को घर पहुंचते पहुंचते कि तभी वहां पे ईडो उसको डांटता है कि तुम्हें शाम होने से पहले घर पहुंचना ही चाहिए था। alita को ये बात पसंद नहीं आती है। अगले दिन फिर से ह्यूगो और alita मिलते हैं। ह्यूगो अपनी सबसे फेवरेट जगह पे यानी कि एक बिल्डिंग के रूफ टॉप पे alita को लेके जाता है। तब वहाँ ह्यूगो बताता है कि मेरी सिर्फ और सिर्फ एक ही इच्छा है कि मैं कभी ज़ॉलम जाऊँ, यानी कि स्काई सिटी। मैं इसी चीज़ के लिए दिन रात मेहनत करता हूँ और पॉइंट्स इकट्ठे करता हूँ। तब alita पूछती है कि तुम आखिर वहाँ कैसे जा सकते हो। तब वो बताता है कि वेक्टर ने मुझसे वादा किया है, अगर मैं उसे कुछ अच्छी रकम दे देता हूँ तो वो मुझे ज़ॉलम ज़रूर भेज देगा। कहानी शिफ्ट होती है रात के अंधेरे में, जहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि एक लड़की रास्ते के अंदर चल रही थी जहाँ पे और कोई भी इंसान नहीं था और उसका पीछा कर रहे थे डॉक्टर ईडो। डॉक्टर ईडो के हाथ में एक ब्रीफकेस था। वो अपना ब्रीफकेस खोलते हैं और उसमें से एक वेपन निकालते हैं। alita ये देख रही थी सारा सीन, जिसके अंदर डॉक्टर ईडो अपने वेपन से उस लड़की को मारने ही वाले थे कि तभी वहां पे alita कूद पड़ती है और डॉक्टर ईडो को रोक लेती है। और वहां पे वो जो लड़की खड़ी थी वो एक लड़की नहीं बल्कि एक cyborg थी। अब alita समझ गई थी कि डॉक्टर ईडो इंसानों को नहीं मार रहे थे बल्कि ये cyborg इंसानों को मार रहे थे और डॉक्टर ईडो इन्हीं cyborg को मारने के लिए यहाँ पर आए थे। अब वहाँ पे एक नहीं, दो नहीं बल्कि तीन तीन बुरे cyborg पहुंच जाते हैं। डॉक्टर ईडो alita को वहां से साइड होने के लिए कहते हैं, लेकिन अब वहां पे जो बुरे cyborg थे वो alita पे अटैक कर देते हैं। alita जाने अनजाने इतनी शानदार फाइट करने लगती है कि वो एक के बाद एक यहाँ पे cyborg को मारने लगती है। उन सब के अंदर इनका एक लीडर भी था जिसका नाम था ग्रिविश्का। और अब alita को समझ में आता है कि वो पास्ट के अंदर कोई नंबर 99 की वॉरियर हुआ करती थी। alita बस उन cyborg से लड़ती ही जा रही थी। alita को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि उसके अंदर आखिर इतनी पावर कहाँ से आई और उसे ये सारे मूव्स आते कहाँ से हैं। और इसी फाइट के अंदर उछल के वो ग्रिविश्का का हाथ काट देती है। ईडो कहता है कि तुम इतनी पावरफुल हो, ये चीज़ मुझे नहीं पता थी। कि तभी वहाँ पे alita कहती है कि आप वॉरियर हंटर है, ये बात मुझे भी नहीं पता थी। तब वो लोग फैक्ट्री पहुँचते हैं।
फैक्ट्री एक ऐसी जगह थी जो कि वेक्टर ने बनाई थी। यहाँ पे सारे के सारे सेंचुरीज थे, यानी कि जो आपने स्टार्टिंग में मार्केट के अंदर देखा था, ये सारे सेंचुरीज यहीं पर ही थे। यहाँ पे वो लोग काम करते हैं जो कि बुरे cyborg को मारते हैं और बुरे cyborg को मारने के बाद इन्हें कुछ पॉइंट्स मिल जाते हैं। अब हमें कहानी का सीन क्लिनिक में दिखाया जाता है। ईडो और alita बैठ के बात कर रहे थे और अब alita पूछती है कि आखिर जो आपने मुझे बॉडी लगाई थी वो इतनी पावरफुल कैसे है और आखिर आपकी बेटी कैसे मरी थी। तब ईडो बताते हैं कि आज से कुछ सालों पहले मेरे ही बनाए हुए एक cyborg जो कि काफ़ी ज़्यादा ताकतवर और इंटेलिजेंट था, वो कहीं ना कहीं इतना ज़्यादा पावरफुल हो चुका था कि खुद को ही कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। ये cyborg मैंने मोटर बॉल के लिए बनाए थे। एक दिन उसी में से ही कोई cyborg पागल होकर मेरे क्लिनिक में घुस गया था और उसने मेरी ही बेटी को मार डाला था। ये बॉडी मैंने मेरी बेटी के लिए ही बनाई थी जो कि पैरालाइज्ड थी। अब alita खुद को जानना चाहती थी कि आखिर उसे जो झलकियां आई थी वो उसके पास्ट की थी, उसके पास्ट में वो क्या थी, यानी कि वॉरियर थी तो कहाँ की वॉरियर थी और वो कहाँ पे वॉर कर रही थी, ये सारी चीज़ें वो जानना चाहती थी। अब हमें कहानी दिखाई जाती है वेक्टर और शिरीन के यहाँ पे। वो लोग अपने cyborg को ठीक कर रहे थे, यानी कि ग्रिश्का को। तब वो दोनों चौंक जाते हैं कि आखिर ग्रिश्का यानी कि इतना हाई टेक्नोलॉजी वाला cyborg को किसने मार गिराया होगा। तभी ग्रिश्का कहता है कि ये सब एक छोटी लड़की का काम है जो कि ईडो ने बनाई है। तभी ग्रिश्का के अंदर एक नेचुरल पावर आ जाती है। ये नेचुरल पावर थी नोवा की। अब मैं आपको बताती हूँ कि नोवा कौन है। नोवा रहता है जालम में, यानी कि स्काई सिटी के अंदर, और वो शिरीन और वेक्टर को कहता है कि मुझे वो लड़की चाहिए, मुर्दा। शिरीन वेक्टर के पास काम इसलिए करती थी क्योंकि वेक्टर ने शिरीन को वादा किया था कि वो उसे जोलम सिटी वापस पहुंचा देगा। अब हमें कहानी का सीन दिखाया जाता है डॉक्टर ईडो और alita पे। alita कहती है कि मुझे भी हंटर वॉरियर बनना है। तब ईडो इस चीज़ के लिए बिल्कुल साफ मना कर देते हैं कि तुम इस चीज़ से बिल्कुल दूर रहोगी, तुम ऐसा कभी नहीं करोगी, नहीं तो तुम जो चीज़ें याद करना चाहती हो वो चीज़ें तुम्हें कभी याद नहीं आएंगी। और अब डॉक्टर ईडो alita को ले चलते हैं मोटर बॉल के अंदर, यानी कि उस गेम के अंदर जहाँ पे काफ़ी डेंजरस cyborg उस गेम को खेला करते हैं और उसके अंदर जो भी चैंपियन बनेगा वो चला जाएगा जोलम के अंदर। तब वहाँ पे alita देखती है कि कैसे डेंजरस से डेंजरस cyborg जो कि इतने ज़्यादा पावरफुल है और उनके पास इतनी अच्छी टेक्निक्स हैं, वो भी एक के बाद एक मर जाते हैं। और तब वो वहाँ पे ह्यूगो से मिलती है। ह्यूगो उसे कहता है कि चलो मैं तुम्हें बैक स्टेज ले चलता हूँ, यहाँ पे सभी लोग मेरे दोस्त हैं। अब ह्यूगो alita को अपने साथ में बैक स्टेज ले चलता है। वहाँ पे cyborg सभी के सभी रिपेयर हो रहे थे। ह्यूगो के बारे में मैं आपको थोड़ी बहुत जानकारी देती हूँ। ह्यूगो एक ऐसा लड़का था जो कि cyborg के पार्ट्स को निकाल के वेक्टर को ही बेचा करता था, यानी कि cyborg को वो पहले पैरालाइज करता है और उसके बाद में cyborg को बांध के उनके जो भी अच्छे अच्छे पार्ट्स थे वो वेक्टर को मोटर बॉल के गेम में जीतने के लिए बेच दिया करता था।
हालांकि ये काम बिल्कुल भी लीगल नहीं था, इसलिए ये काम ह्यूगो छुप के किया करता था वेक्टर के लिए। और वेक्टर ने इसी कारण ह्यूगो को वादा किया था कि वो एक दिन ह्यूगो को ज़रूर ज़ोलम भेज देगा। अब अगली सुबह ह्यूगो अपने दोस्तों के साथ में Alita को कहीं सिटी के बाहर घुमाने के लिए लेके जाता है। वो बताता है कि आज से 300 साल पहले जो कि महायुद्ध हुआ था उसमें से एक स्पेसशिप यहाँ पे आके गिर गया था। तब Alita पूछती है कि आखिर ये वॉर हुई किसके बीच में थी और आखिर ये वॉर क्यों हुई थी। तब ह्यूगो उसे बताता है कि ये वॉर हुई थी यूआरएम के बीच में। यूआरएम यानी कि यूनाइटेड रिपब्लिक ऑफ मार्स, वो ही हम लोगों के एनिमी हुआ करते थे। और यहाँ पे जो स्पेसशिप गिरा हुआ है ये यूआरएम का ही है, यानी कि हमारे दुश्मनों का। वो एक ऐसे कमरे के अंदर पहुंचती है स्पेसशिप के जिसके अंदर जाने पे आपको एक्सेस चाहिए था। Alita को नहीं पता कि वो उस कंट्रोल पैनल को कैसे चालू कर देती है। जैसे ही वो उस कंट्रोल पैनल को चालू करती है वहाँ पे एक बहुत ही बड़ा कवच बना हुआ था और अब सभी लोग चौंक जाते हैं कि आखिर ये किसकी बॉडी पानी में से ले आई है, और वो भी यूआरएम के स्पेसशिप में से। ये बॉडी वो ले चलती है अपने घर में, यानी कि ईडो के क्लिनिक में। ईडो वो बॉडी देखते ही पहचान जाते हैं कि ये बॉडी यूआरएम वालों की है। हालांकि ईडो को इस बारे में ज़्यादा कुछ नहीं मालूम था क्योंकि वो 300 साल पुरानी बॉडी थी। वो Alita को बताते हैं कि Alita एक 300 साल पुरानी cyborg है और वो उसे इसलिए ऑपरेट कर पाई है क्योंकि शायद वो एक यूआरएम की सोल्जर हुआ करती थी। Alita कहती है कि आप ये बॉडी मुझ में ट्रांसप्लांट कर दीजिए क्योंकि यही बॉडी मैं चाहती हूँ और यही बॉडी मुझे डिजर्व करती है क्योंकि ये बॉडी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। तब ईडो वो बॉडी Alita में ट्रांसप्लांट करने के लिए साफ मना कर देते हैं। वो कहते हैं कि ये इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि तुम इसे कंट्रोल नहीं कर पाओगी। ये बात सुन के Alita वहाँ से काफ़ी ज़्यादा नाराज़ होकर चली जाती है और अब Alita इसी गुस्से के अंदर पहुंच जाती है फैक्ट्री के अंदर और वो फैक्ट्री में जाके सेंचुरीज को बोलती है अब मुझे हंटर वॉरियर के लिए रजिस्ट्रेशन कराना है। और तभी वहाँ पे ह्यूगो भी पहुंच जाता है। अब जब Alita उस फैक्ट्री से निकलती है तो हंटर वॉरियर का रजिस्ट्रेशन लेके निकलती है। अब ह्यूगो और Alita एक ऐसी जगह पे पहुंचते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ हंटर वॉरियर के लिए ही था। अब Alita उस बार में पहुंच जाती है जहाँ पे सभी के सभी हंटर वॉरियर्स थे। ये सभी बुरे cyborg को मारते थे। अंदर जाते ही उनकी मुलाकात सबसे पहले होती है जापान से। अब जापान Alita का काफ़ी ज़्यादा मजाक उड़ाने लगता है। वो कहता है कि ऐसी छुई मुई सी लड़की कैसे एक हंटर वॉरियर बनती है। तभी वो वहाँ पे सबका इंट्रोडक्शन कराता है कि यहाँ पे तुम जितने भी लोग देख रही हो इन्होंने आज से पहले इतने cyborg को मार गिराया है जितनी तुम सोच भी नहीं सकती। कि तभी वहाँ पे Alita भी जापान का मजाक उड़ाना शुरू कर देती है कि तुम्हारी शक्ल और बाल खराब हो जाएंगे अगर तुम मुझसे बात करोगे तो। और वहाँ पे बैठे सभी लोग इस बात पे जापान के ऊपर हंसने लगते हैं और जापान को इस बात पे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है।
Alita वहाँ पे सभी लोगों को एक बात बोलती है कि हम सभी लोग हंटर वॉरियर हैं और मुझे आप सब लोगों की मदद चाहिए ग्रिविश्का को मार गिराने के अंदर। ग्रिविश्का बहुत बुरा cyborg है और वो अब ईडो और मेरे पीछे पड़ा है, वो आज नहीं तो कल मुझे मार देगा और आप सभी लोग मेरी मदद करिए। तब सभी हंटर वॉरियर इस बात से पीछे हट जाते हैं क्योंकि वो वेक्टर का cyborg था और कोई भी उससे पंगा नहीं लेना चाहता था। कि तभी वहाँ पे वो सभी लोगों को चैलेंज करती है कि अगर मैंने तुम लोगों को मार गिराया तो तुम सब लोग मेरी मदद करोगे ग्रिविश्का को मारने में। और अब वो सबसे पहले शुरुआत करती है जापान से और अब वो सारे के सारे हंटर वॉरियर से पंगा ले लेती है। सभी को इतना बुरी तरीके से मारती है कि सभी लोग चौंक जाते हैं कि ये लड़की इतनी कैसे पावरफुल हो सकती है। और तभी वहाँ पे ग्रिविश्का पहुंच जाता है और अब ग्रिविश्का पहले से ज़्यादा स्ट्रांग था क्योंकि उसे वेक्टर ने बिल्कुल ठीक कर दिया था और साथ ही साथ शिरीन ने भी उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा मेहनत की थी। तो ग्रिविश्का कहता है सारे के सारे हंटर वॉरियर को कि बताओ Alita की मदद कौन करेगा। तब उनमें से कोई भी हंटर वॉरियर आगे नहीं आता है कि तभी वहाँ पे एक डॉग जो कि Alita का हमेशा से खास रहा था वो ग्रिविश्का के ऊपर भौंकने लगता है। तब ग्रिविश्का कहता है कि और कोई तो तुम्हारा वफादार नहीं बना, लेकिन ये डॉग ज़रूर बना। कि तभी वहाँ ग्रिविश्का अपनी तलवार से उस डॉग को मार देता है। Alita ये सीन देख के आप तो ग्रिविश्का को बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाली थी कि तभी वहां पे वो उस डॉग का ब्लड लेके अपनी आंखों के नीचे लगाती है लाइक अ सुपर वॉरियर। और अब ग्रिविश्का चला जाता है अंडरग्राउंड, यानी कि अर्थ के इतना नीचे जहां पे सिर्फ और सिर्फ गार्बेज था। जो cyborg खत्म हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं, उनका गार्बेज। इस मूवी की सबसे बेस्ट फाइट के अंदर ये सीन भी आता है जहां पे आपको एक अलग ही तरीके का एनिमेशन दिखेगा। ग्रिविश्का के हाथ में अब एक ऐसा वेपन था जिसके अंदर से हाथ खोलते ही पांचों की पांचों उंगलियों के अंदर बड़ी बड़ी सी तीखी नुकीली मशीनें निकलती हुई दिखेंगी। और अब वो ये सब का अटैक कर देता है Alita पे। Alita इनसे बचते बचाते कैसे ना कैसे करके ग्रिविश्का के ऊपर अटैक करती है, लेकिन वो अभी इतनी ज़्यादा पावरफुल नहीं थी कि ग्रिविश्का को मार गिराए। इसी फाइट के अंदर फिर से Alita को अपनी पुरानी झलकियां दिखती हैं जिसके अंदर वो एक वॉरियर है और उसे दूसरी वॉरियर कह रहे थे कि नंबर 99 तुम नहीं मर सकती हो, तुम्हें अपने दुश्मनों को मार गिराना है। तब Alita को पता चलता है कि वो एक सुपर वॉरियर थी जो कि कभी भी हार नहीं मानती थी और अब वो फिर से पहुंच जाती है फाइट करने के लिए। ग्रिविश्का ऑलमोस्ट ऑल उसके हाथ पैर अलग कर चुका था कि तभी वहां पे Alita उड़ के एक जंप लगाती है। इस समय तक ग्रिविश्का ने Alita की बहुत सारी बॉडी काट दी थी और अब Alita को सेव करने के लिए वहां पे ह्यूगो, डॉक्टर ईडो और एक और हंटर वॉरियर पहुंच जाते हैं जिसके पास काफी ज्यादा डॉग्स थे और अब वो सारे के सारे डॉग को ग्रिविश्का के पीछे भेज देते हैं। इतने सारे लोगों को देख के वहां से ग्रिविश्का भाग जाता है, लेकिन डॉक्टर ईडो जब Alita को देखते हैं तो उनका दिल टूट जाता है कि Alita की बॉडी पूरी तरीके से डैमेज हो चुकी है, अब सिर्फ और सिर्फ उसका कोर बचा है। और अब वो अपने इस फैसले पे पछतावा करते हैं कि उनको Alita के अंदर वो बॉडी लगा देनी चाहिए थी। वो Alita को अपने साथ ले आते हैं क्लिनिक और वो जो बॉडी alita लेके आई थी उसके अंदर alita का ट्रांसप्लांट कर देते हैं। वो बॉडी जैसे ही alita के कोर में अटैच होती है वो बॉडी पूरी तरीके से चेंज होने लग जाती है। तब डॉक्टर ईडो बताते हैं कि जैसा alita अपनी बॉडी को इसके अंदर देखना चाहती है वैसे ही ये बॉडी चेंज हो जाएगी, ये इतनी ज़्यादा हाई टेक्नोलॉजी की है। alita जब होश में आती है तो अपनी नई बॉडी को देख के काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है और वो बताती है कि मैं अभी भी ज़िंदा हूँ और इस बॉडी को मेरी ही तलाश थी। दूसरी तरफ ग्रिश का जब बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुका था तो वो पहुँच जाता है वेक्टर के पास में और अब ग्रिश का मना करता है कि अब मुझे ठीक मत करो, मेरी इतनी बुरी हालत फिर से उसी लड़की ने की है। तब नोवा अपनी स्पिरिचुअल पावर से फिर से वेक्टर की बॉडी में पहुंच जाता है और ग्रिश्का को कहता है कि तुम ही मुझे वो लड़की ला के दोगे। और वेक्टर ऐसे तो alita को पा नहीं सकता था, इसी कारण उसने वहां पे ह्यूगो को बुलाया रात में। ह्यूगो वहां पे वेक्टर के लिए काम करता था, ये बात हमें पता थी, लेकिन वेक्टर ने उस दिन ह्यूगो को बहुत ज़्यादा अल्कोहल पिला दी थी और उसी कारण alita के बारे में जितना वो पता कर सकता था वेक्टर ने हर चीज़ पता कर ली थी। alita को पता था कि ह्यूगो ज़ोलम जाना चाहता है और alita इस चीज़ को पूरा करने के लिए कुछ भी कर सकती थी। alita कहती है कि मेरा दिल तुम ले जाओ, मेरा दिल बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, तुम अगर इसे किसी को बेचोगे तो तुम्हें बहुत ज़्यादा पॉइंट्स मिल जाएंगे, ये पॉइंट्स लेके तुम ज़ोलम चले जाना और उसके बाद में मैं भी तुम्हारे साथ में चल चलूंगी। ये बात सुन के ह्यूगो alita को ही डांटता है कि तुम किसी को इतना भी ज़्यादा पसंद मत करो कि तुम उसके लिए कुछ भी देने को तैयार हो जाओ। तब alita कहती है कि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती हूँ, तो क्यों ना हम दोनों मिलके ऐसे पॉइंट्स बनाएं जिससे हम तुम्हें ज़ोलम भेज सकें। और अब ह्यूगो को पता चलता है कि alita एक इतनी अच्छी cyborg है जिसके अंदर फीलिंग्स अनलिमिटेड है। अब alita जब ये पॉइंट्स कमाना चाहती थी तो ये पॉइंट्स सिर्फ और सिर्फ मोटर बॉल के गेम को जीत के ही कमाए जा सकते थे। ईडो इसमें alita की मदद करते हैं और alita को एक ऐसा कवच बना के देते हैं जो कि स्ट्रॉन्ग तो था ही और साथ ही साथ इस गेम को जीतने में alita की मदद भी करता। वो alita को एक हेलमेट भी देते हैं और वो कहते हैं कि ये हेलमेट तुम पहने रखना हमेशा के लिए। अब हमें कहानी में एक सीन ऐसा दिखाया जाता है जहां पे वेक्टर ने सारे के सारे cyborg को बुलाया था। ये सारे cyborg हंटर वॉरियर थे और अब वेक्टर उन हंटर वॉरियर से चाहता था कि तुम alita को मार दो। दूसरी तरफ जापान भी अपने इंसल्ट का बदला लेने के लिए पहुंच जाता है ह्यूगो के पास में। ह्यूगो उस समय पे बताने के लिए आया था अपने दोस्तों को कि आज के बाद वो ये सारे बुरे काम छोड़ देगा और अब वो आज के बाद कोई भी पार्ट्स नहीं चुराएगा। ह्यूगो के दोस्त काफी ज्यादा गुस्सा होते हैं इस चीज को लेके कि तुम अब ये काम कैसे छोड़ सकते हो, कि तभी वहां पे जापान पहुंच जाता है और वो एक ही झटके में ह्यूगो के दोस्त को आधा आधा काट देता है। अब जापान पीछे पड़ चुका था ह्यूगो के, क्योंकि उससे वो इंसल्ट बर्दाश्त ही नहीं हो रही थी। उसे पता था कि ह्यूगो को बचाने के लिए Alita जरूर आएगी और तब वो Alita को मार देगा। तभी ह्यूगो अपनी जान बचा के वहां से भागने लगता है और Alita को फ़ोन करता है। मोटर बॉल गेम स्टार्ट होने में कुछ ही समय बाकी था कि तभी वहाँ पे ह्यूगो एक चीज़ नोटिस करता है कि ये सारे के सारे cyborg और कोई नहीं बल्कि हंटर वॉरियर है और ये सब मारने के लिए आए हैं Alita को, जिसे वेक्टर ने ही भेजा है। ये चीज़ वो बताने के लिए Alita के पीछे भागता है कि Alita को वो बता दे ताकि वो इस गेम से बाहर निकल जाए, नहीं तो Alita इन सब के हाथों से मारी जाएगी। ईटो काफ़ी स्मार्ट था, इसलिए उसने पहले से ही Alita के हेलमेट में फ़ोन लगा दिया था और अब वो Alita को फ़ोन करके कहता है कि तुम यहाँ से निकलो, ये सब लोग तुम्हें मारने के लिए गेम खेल रहे हैं, यहाँ पे कोई भी जीतने के लिए नहीं खेल रहा है। Alita कहती है कि आप मेरी चिंता मत कीजिए और वहाँ गेम स्टार्ट हो जाता है। सारे के सारे लोग Alita के पीछे भागने लगते हैं Alita को मारने के लिए। अब Alita वहाँ समझ जाती है कि ये गेम मोटर बॉल का नहीं है बल्कि ये गेम उसे मारने का चल रहा है। तभी वहाँ पे ह्यूगो भी अब Alita को फ़ोन करके बताता है कि तुम वहाँ से निकलो, ये लोग तुम्हें भी मारने वाले हैं और जापान अब मेरे पीछे पड़ चुका है, वो मुझे मारने वाला है, तुम मेरी मदद करने के लिए जल्दी आओ। उससे पहले वहाँ पे शानदार रेस होती है जिसके अंदर Alita एक एक करके हंटर वॉरियर को गिरा देती है और सारे के सारे हंटर वॉरियर गिर पड़ के Alita से मात खा जाते हैं, यानी कि कोई भी हंटर वॉरियर नहीं बचता है। एक दो हंटर वॉरियर अभी भी Alita के पीछे लगे हुए थे। Alita ह्यूगो की बात सुन के उस गेम से निकल जाती है और जैसा कि ह्यूगो ने बताया था कि वो पुराने चर्च पे है, Alita भी अब पुराने चर्च पे पहुंचने वाली होती है। लेकिन अभी भी हंटर वॉरियर ने Alita का पीछा नहीं छोड़ा था। वो सभी के सभी Alita के पीछे भागने लगते हैं उसे मारने के लिए, लेकिन Alita की ट्रिक्स काफ़ी ज़्यादा यूनिक थी। वो उन्हीं हंटर वॉरियर को अपने ही जाल में फंसा देती है और वो cyborg मर जाते हैं। अब Alita तब तक पहुंच चुकी थी ह्यूगो के पास में, लेकिन वहां पे अब जापान भी पहुंच चुका था। जापान Alita को बताता है ह्यूगो की सारी सच्चाई कि कैसे वो cyborg को डैमेज करके उनके पार्ट्स बेचा करता है वेक्टर को। ये बात सुन के Alita को बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है। इसके साथ ही जापान Alita को ये भी बताता है कि इसने इंसानों को भी मारा है। तब ह्यूगो कहता है कि ये चीज़ मैंने नहीं की है, लेकिन अब ये चीज़ यहाँ पे मैटर भी नहीं करती है, इसने मुझ पर गलत इल्ज़ाम लगाया है। अब जापान कहता है कि या तो इसे तुम मारो या फिर इसे मैं मार दूंगा, क्योंकि इसके सर पे भी अब इनाम लग चुका है। तभी वहाँ पे Alita कहती है कि तुम इसे नहीं मारोगे, अब ये मेरा शिकार है। अब Alita ह्यूगो को लेके उस पुराने चर्च में पहुंच जाती है जहां पे ह्यूगो अब सारी बात बताता है कि मैं वहां पे अपने दोस्तों को बताने गया था कि आज के बाद मैं ये सारे बुरे काम बंद करने वाला हूं, लेकिन तभी वहां पे जापान पहुंच जाता है और जापान ने ही दूसरे इंसान को मारा था, इसी कारण उसने ये इल्ज़ाम मेरे सर पे लगा दिया है। अब वहाँ पे शीरीन भी पहुँच जाती है और अब वो ये सारी चीज़ें देख रही थी कि कैसे ये इंसान और cyborg कितने अच्छे हैं और हम जो कर रहे हैं वो बुरा काम कर रहे हैं, यानी कि वेक्टर कोई भी अच्छा काम नहीं कर रहा है।
और अब वो अपने सारे के सारे इरादे बदल देती है। अगर alita ने ह्यूगो को नहीं मारा तो सेंचुरीज alita को मार देंगे, इसी कारण ह्यूगो को मारना जरूरी था। लेकिन शिरीन यहाँ पे हमें बताई गई है कि बहुत ही अच्छी डॉक्टर है, इसीलिए उन्होंने ह्यूगो को जिंदा रखने की ट्रिक निकाल ली थी। अब ह्यूगो का सर अलग करके उसे जोड़ दिया गया था alita के दिल से, यानी कि उसकी नर्व्स अभी भी चालू थी। alita ह्यूगो का सर लेके पहुंच जाती है बाहर सेंचुरीज के सामने। सेंचुरीज इसका मुआयना करके बताते हैं कि हाँ ह्यूगो अब मर चुका है, लेकिन जापान को पता था कि ह्यूगो अभी भी नहीं मरा है, इसका अभी भी नर्व सिस्टम चालू है। तब जापान कहता है कि तुमने बहुत अच्छी ट्रिक इस्तेमाल की है, लेकिन मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। alita पहले ही बहुत ज्यादा गुस्से में थी कि तभी वहां पे वो जापान की तलवार लेके उसी का ही चेहरा काट देती है और वो कहती है कि ये तलवार तुम कभी भी डिजर्व नहीं करते। alita ह्यूगो का सर लेके पहुंच जाती है ईडो के पास में। ह्यूगो पहले एक इंसान था, लेकिन अब उसकी बॉडी नहीं रही थी, तो उसकी बॉडी में ईडो अब पूरी की पूरी एक रोबोटिक बॉडी ट्रांसप्लांट कर देता है, यानी कि अब ह्यूगो एक इंसान नहीं बल्कि cyborg बन चुका था। दूसरी तरफ शीरीन अब वेक्टर के पास में जाती है और बोलती है कि मुझे अब तुम्हारे साथ कोई काम नहीं करना है। अब जब शीरीन वहां पे जाने लगती है तो वेक्टर काफी बुरा इंसान था, वो शीरीन को वहां पे रोक लेता है और उसके बाद क्या होता है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। अब alita वेक्टर के ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा थी। वो अब चाहती थी कि वेक्टर को अब वो एक सेकंड भी जिंदा नहीं छोड़े, क्योंकि वेक्टर ने सभी को धोखा दिया है। अब वो पहुंच जाती है फैक्ट्री, जहां पे सारे के सारे सेंचुरीज alita पे अटैक कर देते हैं, लेकिन alita अपनी नई बॉडी पाने के बाद में किसी को भी नहीं बख्शती है, बल्कि वो सभी को मार गिराती है। और अब वो पहुंच जाती है वेक्टर के ऑफिस में। वो वेक्टर के अंदर नोवा को बुलाना चाहती थी और हुआ भी यही, वेक्टर के अंदर अब नोवा का शरीर आ चुका था। तभी वहां पे alita को फिर से एक झलकी आती है, जिसके अंदर वो देख पाती है कि वो ज़ोलम जाना चाहती थी अपनी और भी साथियों के साथ में ज़ोलम के ऊपर अटैक करने के लिए, लेकिन वहां पे ऊपर बैठे नोवा ने डिफेंस रिंग उन लोगों के ऊपर छोड़ दी थी। उस डिफेंस रिंग के कारण सारे के सारे वॉरियर मर जाते हैं और अब alita को पता चलता है कि उसका असली दुश्मन और कोई नहीं बल्कि नोवा ही है। तब वहां पे ग्रिशका भी पहुंच जाता है, लेकिन अब वो alita की बॉडी के सामने एक सेकंड भी नहीं टिक पाता है। alita अपनी तलवार की एक धार से ही ग्रिशका को आधा आधा कर देती है और अब वेक्टर को पता था कि उसका बचने का कोई चांस नहीं है और नोवा अब अपनी स्पिरिचुअल पावर से एक बार के लिए वेक्टर के शरीर में आता है और तभी वहां पे वो वेक्टर को मार देती है। दूसरी तरफ ईटो अब alita को फोन करके बताता है कि ह्यूगो निकल चुका है ज़ोलम जाने के लिए, वो अब कार्गो ट्यूब पे पहुंच चुका है। कि तभी वहां पे alita कार्गो ट्यूब पे पहुंचने लगती है। ये कार्गो ट्यूब ज़ोलम तक जाता है। alita ह्यूगो को कहती है कि तुम ऊपर मत जाओ, ये सब नोवा का एक प्लान है, ये सब छलावा है, यहाँ पे ऊपर कोई भी नहीं जा सकता है। तब ह्यूगो कहता है कि मुझे तो सिर्फ और सिर्फ ऊपर जाना है और अब तो मैं एक cyborg बन चुका हूँ, यानी कि मैं अब ऊपर जा सकता हूँ। तुमने आज तक मेरे लिए जो भी किया है वो सब बहुत अच्छा है।
तब alita कहती है कि मैं तुम्हें ऊपर ज़रूर लेके जाऊंगी, लेकिन हम सही रास्ते से जाएंगे। यहाँ से जाने पर नोवा हमें कभी भी नहीं पहुंचने देगा। हम दोनों अगर इस रास्ते से गए तो हम दोनों मर जाएंगे। अब जब ह्यूगो अपना फैसला बदल के वहां से पीछे वापस जाने लगता है, तभी नोवा वहां पे डिफेंस रिंग छोड़ देता है और वो डिफेंस रिंग उस कार्गो ट्यूब से इतनी तेज़ी से निकलती है कि वो दोनों जंप नहीं कर पाते हैं और तभी ह्यूगो वहां पे उस कार्गो ट्यूब से नीचे गिर जाता है। alita वहां पे अपनी तलवार की सहायता से बच तो जाती है और ह्यूगो का हाथ भी पकड़ लेती है, लेकिन रोबोटिक्स के तार आखिर कितनी देर तक उसका हाथ पकड़ पाते और वो ह्यूगो को खो देती है। ये मोमेंट काफ़ी ज़्यादा इमोशनल था, जिसके अंदर alita चाहकर भी ह्यूगो को नहीं बचा पाई। कहानी अभी भी खत्म नहीं हुई है दोस्तों। अब alita को ऊपर जोलम जाके नोवा को मार गिराना है। अब कहानी कुछ समय बाद में दिखाई जाती है, जहां पे अब वो सुपर हंटर वॉरियर बन के और काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग प्लेयर बन के मोटर बॉल के आखिरी राउंड में पहुंच जाती है। मोटर बॉल को अगर जीत लिया जाए तो उसी चैंपियन को जोलम भेजा जाता है। और अब वो पहुंच जाती है मोटर बॉल के स्टेडियम में, जहां से नोवा ये हर चीज़ देख रहा था। और तभी वहां पे alita भी अपनी तलवार को ऐसे हवा में उठाती है कि जैसे वो नोवा को चुनौती दे रही है कि मैं ऊपर आने वाली हूँ। तो गाइज, आप सभी को कैसी लगी ये मूवी, जिसके अंदर मैंने कोशिश की है कि आप तक मैं सारी की सारी डिटेल पहुंचा सकूं। गाइज, अगर आप सभी लोगों को ये मूवी पसंद आई हो तो इसे लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि आपके पास में इतनी अच्छी डिटेल वाली मूवी पहुँच सके। तो चलिए गाइज, मैं आप सभी लोगों से जल्द मिलती हूँ एक नई मूवी के साथ में। तब तक के लिए टाटा।